वेस्टर्न कोलफील्ड्स लिमिटेड यानी वेकोली में सैकड़ों की संख्या में काम कर रहे निजी वाहन चालकों को न्यूनतम वेतन से वंचित रखकर उनका शोषण किया जा रहा है। इस शोषण के लिए निजी वाहन मालिक और कुछ वेकोली अधिकारी जिम्मेदार है, ऐसा आरोप किया जा रहा है। वेकोली प्रशासन निजी वाहन चालकों को दिए जा रहे कम वेतन की जांच करेंगे तो उनको इसके साथ कई घोटालों का और घोटालेबाजों का पर्दाफाश होने की आशंका जताई जा रही है। वेकोली में अधिकारियों को सरकारी काम के लिए निजी वाहन किराए पर दिए गए हैं। इन निजी वाहनों पर वेकोली हर महीने लाखों रुपए खर्च कर रही है। तो दुख की बात यह है कि यह निजी वाहन चलाने वाले चालकों को उनके हक का न्यूनतम वेतन भी नहीं दिया जा रहा है। सूत्रों के मुताबिक निजी वाहन मालिक फर्जी डॉक्यूमेंट जमा करके बिल उठा रहे हैं, जिससे चालक के साथ वेकोली का भी आर्थिक नुकसान हो रहा है। चालकों की मजबूरियों का फायदा उठाकर निजी वाहन मालिक उनके पासबुक और एटीएम अपने पास रख के चालकों के वेतन का आधे से भी ज्यादा रकम खुद रख रहे हैं। फर्जी चालकों के नाम पर वेतन उठाया जा रहा है, जिसमें वेकोली को चूना लगाया जा रहा है। बीते कई वर्षों से वेकोली में यह शोषण की परंपरा जारी है। अब इसके खिलाफ पीड़ित चालकों ने आवाज उठाने का मन बना लिया है। आने वाले दिनों में वेकोली प्रबंधन के वरिष्ठ स्तर पर इसकी शिकायत करके न्याय दिलाने की गुहार लगाने वाले हैं। निजी वाहन चालकों को न्यूनतम वेतन 603, 609, पाँच सौ उनहत्तर, पाँच सौ तिरानवे रुपए प्रतिदिन के हिसाब से 18 से बीस हजार वेतन मिलना जरूरी है, लेकिन निजी वाहन मालिक चालकों को केवल 7 से 8 हजार रुपए वेतन दे रहे हैं। बल्लारपुर वेकोली में इसके खिलाफ आवाज उठने के बाद वहां के निजी वाहन चालकों को अब बारह हजार रुपए वेतन दिया जा रहा है। इसी तरह सभी वेकोली खदानों में भी निजी वाहन चालकों के वेतन बढ़ा के उनका शोषण समाप्त करना चाहिए, ऐसी मांग हो रही है। BCN news के लिए चंद्रपुर से प्रवीण बदकी की रिपोर्ट।